आप में से बहुत सारे लोगों का यही व्यू होगा कि भारत की अदालतों में एक बार आपका केस डल जाए तो वो चक्कर कभी खत्म नहीं होता, आप कोर्ट के चक्कर लगाते जाते हैं, मन भी हार जाता है और केस भी हार जाते हैं। Messrs Chakreshwar construction private limited versus Manohar Lal 2017 supreme court की आज मैं बात करूँगा। क्वेश्चन तो यहाँ ये उठा कि क्या जो अमेंडमेंट होता है PLAINT का या रिटन स्टेटमेंट का, वो ट्रायल कोर्ट नहीं, फर्स्ट अपीलेट और वो भी नहीं, सेकंड अपीलेट कोर्ट के आगे क्या मेंटेनेबल है? तो आंसर दिया गया हाँ, चाहे अमेंडमेंट हो गए 1999 में, 2002 में, और प्री ट्रायल पोस्ट ट्रायल का एक डिस्टिंक्शन क्रिएट किया गया। पोस्ट ट्रायल में बहुत मुश्किल होगा, आपको बोनाफाइडी और ड्यू डिलीजेंस को प्लीड करना पड़ेगा, प्रूव करना पड़ेगा। बेसिक स्ट्रक्चर की जो थ्योरी दी थी अग्रवाल वर्सेस मोदी में, जैसे केशवानंदन भारती जो सिविल प्रोसीजर कोड का मैं कहूँ अगर उसे, और रेवाज्योति बिल्डर में जिस तरह कहा गया कि छह सारा one of the most abused provision है वकीलों के द्वारा, इन सब चीज़ों के बावजूद कानून आज भी यही है कि यस, अगर मल्टीप्लिसिटी ऑफ लिटिगेशन रुकेगा, अगर आप बोनाफाइडी हैं, आपका कोई मेलाफाइडी नहीं है, ड्यू डिलीजेंस अगर ड्यूरिंग ट्रायल आप लाना चाहते हैं या फर्स्ट अपीलेट कोर्ट में या सेकंड अपीलेट कोर्ट में, और आपकी कोई गलती नहीं है, तो हम अभी भी PLAINT को अमेंडमेंट करने दे सकते हैं। और ऐसा होता है तो डेफिनेटली एडिशनल एविडेंस जैसे नीचे सात चौदह तीन है, ऊपर फोर्टी वन ट्वेंटी सेवन है, ये सब भी अलाउ किया जा सकता है। अल्टीमेटली कोर्ट का मतलब क्या है? आपके चक्कर लगवाना नहीं, आपको कंप्लीट जस्टिस देना, केवल आर्टिकल 142 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में नहीं, यही बात सेक्शन 319 सीआरपीसी या छः सतारा जजेस के दिमाग में रहता है कि हाइपर टेक्निकल ना बने, जो गलत नहीं है उसके साथ अन्याय ना होने दें। तभी कहते हैं देर है मगर अंधेर नहीं। धन्यवाद।